Social media के जमाने में युवाओं पर रील्स का क्रेज चढ़ा है। फेमस होने के लिए युवा सारी हदें पार कर रहे हैं। सड़क, बाजार, रेलगाड़ी या फिर मंदिर, हर जगह रील्स बनाते युवा आपको नजर आ जाएंगे। लेकिन मंदिर में रील्स बनाने को लेकर श्रद्धालुओं और पुजारियों में खासी नाराजगी है, जिसको लेकर अब नियम सख्त किए जा रहे हैं। मंदिर में युवाओं की रील्स की चाहत को अब बड़ा झटका लगने वाला है, क्योंकि चारधाम के बाद अब haridwar के प्रसिद्ध mansa devi mandir परिसर में भी मोबाइल के इस्तेमाल और रील्स बनाने पर बैन लगने वाला है। mansa devi mandir trust ने इसकी तैयारियां शुरू कर दी हैं। आखिर मंदिर में मोबाइल के इस्तेमाल और रील्स बैन करने की नौबत क्यों आई, सबसे पहले ये समझते हैं। आए दिन किसी न किसी मंदिर में युवाओं के रील्स बनाने के वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होते हैं, जिससे मंदिर परिसर में कई दिक्कतें सामने आती हैं। mansa devi trust के अध्यक्ष और अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत रविंद्र पुरी ने मंदिर में रील्स बनाने पर कड़ा विरोध जताया है। महंत पुरी का मानना है कि सोशल मीडिया के लिए रील्स बनाने के चक्कर में युवा भगवान के प्रति अपनी आस्था से खिलवाड़ करते हैं। मंदिर परिसर की गरिमा होती है, जिसका ख्याल रखना बेहद जरूरी है। इसके अलावा उन्होंने रील्स बनाने को लेकर कई सवाल भी उठाए।
आपने देखा होगा जब हम mansa devi में जाते, चंडी देवी में जाते, किसी मंदिर में जाते, गंगा जी में जाते, वहाँ हम वो भावना लेके नहीं जाते हैं, हम वहाँ समर्पण लेके नहीं जाते हैं, हम वहाँ श्रद्धा लेके नहीं जाते हैं। हमारा विश्वास नहीं होता, हमारा यही विश्वास रहता है सोशल मीडिया पे कैसे हम एक बार आ जाएं, इसके लिए हम रील बनाते हैं और इस पर बैन लगना बहुत ज़रूरी है।
क्या mansa devi में भी इसकी शुरुआत की जाएगी?
मेरा प्रयास रहेगा और मैं बहुत जल्दी शायद आप सबको बुला करके ऐसा मैं कार्य करने जा रहा हूँ।
बता दें कि उत्तराखंड में कई मंदिर पहाड़ों की ऊंचाई पर स्थित हैं। mansa devi का मंदिर भी काफी ऊंचाई पर है। ऐसे में युवा मंदिर की ऊंचाई पर रील्स बनाने में अपनी जान को जोखिम में डालते हैं। इसके अलावा मंदिर में फोटो और रील्स बनाने के बाद भी युवा फोटो क्लिक कराने के लिए मंदिर में काफी समय बिताते हैं, जिससे अन्य भक्त समय से माता के दर्शन भी नहीं कर पाते और मंदिर में भक्तों की काफी भीड़ जमा होने लगती है, जिससे माहौल बिगड़ने के आसार रहते हैं। इसलिए mansa devi trust ने मंदिर और मंदिर के आसपास रील्स बनाने पर बैन लगाने का फैसला कर लिया है। इससे पहले प्रशासन चारधाम मंदिर परिसर में मोबाइल के इस्तेमाल और रील्स बनाने पर रोक लगा चुका है, क्योंकि केदारनाथ, बदरीनाथ, यमुनोत्री और गंगोत्री में रील्स बनाने वाले युवाओं की संख्या बढ़ती जा रही है, जिससे मंदिर में काफी भीड़ इकट्ठी हो गई है। इसलिए सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए और अन्य भक्तों की सहूलियत को देखते हुए mansa devi mandir trust भी मंदिर में रील्स बनाने पर रोक लगाने जा रहा है।
Shresth Uttarakhand पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shresth Uttarakhand.